హాయ్, I'm రాయా. నీ పేరేంటి? నీతో ఏ భాషలో మాట్లాడాలి?
हेलो दोस्तों, report24/7 india में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, बात करेंगे हम अमिताभ बच्चन की आने वाली नई फिल्म कल्कि के बारे में। फिल्म कल्कि में अमिताभ बच्चन निभा रहे हैं अश्वत्थामा का किरदार। जाने कौन है महाभारत का ये शापित योद्धा। फिल्म कल्कि में अमिताभ बच्चन अश्वत्थामा की भूमिका निभाते हुए नजर आ रहे हैं। बॉलीवुड सुपरस्टार अमिताभ बच्चन और साउथ के सुपरस्टार prabhas की स्टारर फिल्म कल्कि का टीजर हाल ही में रिलीज हुआ है, जिसमें बिग बी अश्वत्थामा का किरदार निभाते हुए नजर आ रहे हैं। इस टीजर में अमिताभ बच्चन एक पुराने मंदिर में शिवलिंग की पूजा करते नजर आ रहे हैं, जहां पर एक बच्चा पहुंचकर पूछता है कि आखिर वो कौन है। तब बिग बी उसे बताते हैं कि द्वापर युग से अश्वत्थामा है और कैसे सदियों से धरती पर हैं। आपने अश्वत्थामा के बारे में खूब सुना होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि आखिर किसके शाप के कारण वह आज भी धरती के लोग में भ्रमण कर रहे हैं? आइए जानते हैं अश्वत्थामा के बारे में रोचक बातें। शास्त्रों के अनुसार अश्वत्थामा द्रोणाचार्य के पुत्र थे। ऋषि द्रोणाचार्य का विवाह कृपाचार्य की बहन कृ-, कृपी से हुआ था, लेकिन काफी समय होने के जाने के बाद भी उन्हें संतान की प्राप्ति नहीं हुई। ऐसे में द्रोणाचार्य और उनकी धर्मपत्नी कृपी से भगवान शिव की कठोर तपस्या करके उन्हें प्रसन्न किया। फिर शिव, शिव से प्रसन्न होकर उन्हें पुत्र प्राप्ति का वरदान दिया। कुछ समय बाद कृपी की कोख से अश्वत्थामा का जन्म हुआ। शास्त्रों के अनुसार कहा जाता है कि जब अश्वत्थामा का जन्म हुआ था, उनके माथे पर एक मणि थी। इसी मणि के कारण उन्हें कभी भी भूख, प्यास और थकान नहीं लगती थी। वह एक ऐसा शक्तिशाली योद्धा था जिसे हारा, हारना आता ही नहीं था। माना जाता है कि जब अश्वत्थामा का जन्म हुआ तो वह बिल्कुल एक घोड़े की हिनहिनाने की तरह रोया था। इस कारण उनका नाम अश्वत्थामा रखा गया। इसके साथ ही अश्वत्थामा का भगवान शिव के प्रिय भक्त हैं। द्रोणाचार्य के अपनी पत्नी और पुत्र के साथ हस्तिनापुर के कृपाचार्य के यहाँ कर, यहाँ करते थे। कहा जाता है कि एक दिन कौरव और पांडव गेंद खेल रहे थे तो अचानक उनकी गेंद कुएं में गिर गई, लेकिन काफी मशक्कत करने के बाद भी वह उसे बाहर नहीं निकल पाए। संयोगवश वहां से द्रोण, द्रोण निकल रहे थे। उन्होंने राजकुमार से कहा कि वह उनकी गेंद निकाल देंगे, लेकिन उसके बदले उनको भोजन का इंतजाम करना होगा। इससे बात तो उन्हें उन्होंने मान ली। इसके बाद द्रोण ने एक, एक तिनका गेंद में भरकर उसे बाहर निकाल दिया। कौरवों और पांडवों के ये बात भीष्म पितामह को बताया। इसके बाद उन्होंने द्रोण, द्रोण को उनका गुरु बना दिया। द्रोणाचार्य कौरवों और पांडवों के विभिन्न तरह के विधाओं का सिखाने लगे। इसके साथ ही वह अपने पुत्र अश्वत्थामा को भी विद्या सिखा रहे थे, लेकिन पिता मोह के कारण उन्होंने ठीक ढंग से विद्या नहीं सीखी। ऐसे ही द्रोणाचार्य ने अश्वत्थामा और अर्जुन को ब्रह्मास्त्र की विधि सिखाई। ऐसे में अर्जुन से पूरी विधि सीख ली, लेकिन अश्वत्थामा ने आवाहन करना तो सीख लिया, लेकिन उसे वापस भेजना नहीं सीखा। उनकी इसी लापरवाही के कारण महाभारत के युद्ध में उन्हें श्री कृष्ण के साप का सामना करना पड़ा। कहा जाता है कि महाभारत के युद्ध के दौरान द्रोणाचार्य के को पांडवों के द्वारा हारना काफी मुश्किल था। ऐसे पांडवों ने अश्वत्थामा को बल्कि बकरे के रूप में इस्तेमाल किया। जब युद्ध आरंभ हुआ तो युधिष्ठिर खूब तेज कहने लगे कि अश्वत्थामा मारा गया, घोड़ा या मनुष्य, लेकिन अधिक शोर होने के कारण सिर्फ अश्वत्थामा मारा गया ही सुनाई दिया। वह जब द्रोणाचार्य को कानों में ये सब पहुंचे तो वह व्याकुल हो गए और युद्ध के मैदान में अपने रथ से उतरकर विलाप करने लगे। ऐसे में भीम ने मौका का फायदा उठाकर उनके सिर पर अपना गदा मार दिया, जिससे द्रोण की वही मृत्यु हो गई। इस बात का पता जब अश्वत्थामा को पता चला तो उसने पांडवों के पांडवों से बदला लेने की कसम खाई। महाभारत में अंतिम पड़ाव में था। कौरव के साथ दुर्योधन का भी वध हो गया, लेकिन मरने से पहले उन्होंने अश्वत्थामा को सेनापति बना दिया। महाभारत का एक ऐसा युद्ध जो सूर्योदय के साथ होता था और सूर्य के बाद समाप्त हो जाता, लेकिन अश्वत्थामा ने एक रणनीति बनाई और एक रात पांडवों के शिविर में घुस गया और द्रौपदी के पांच पुत्रों को पांडवों को समझकर वध कर दिया। ऐसे में अर्जुन और अश्वत्थामा आमने सामने आ गए, लेकिन श्री कृष्ण ने अर्जुन और अश्वत्थामा के शास्त्रों का ज्ञान दिया, जिसे अर्जुन ने, ने तो अपना ब्रह्मास्त्र वापस ले लिया, लेकिन अश्वत्थामा के पास वापस लेने की विद्या नहीं थी। ऐसे में उसने अपना ब्रह्मास्त्र अभिमन्यु की पत्री पत्नी उत्तरा के कोख पर पल रहे बच्चे पर छोड़ दिया, लेकिन श्री कृष्ण की माया उसके पुत्र को बचा ले, लेकिन उससे पांडव काफी क्रोधित हुए और उन्होंने अश्वत्थामा का वध करने की कोशिश की, लेकिन द्रौपदी ने गुरु पुत्र होने के वास्ता देकर देते हुए उसे मारना सही नहीं समझकर उसे छोड़ने का निवेदन किया। इसके बाद पांडव ने द्रौपदी का बात को मानकर अश्वत्थामा के सिर के मणि निकालकर उसे छोड़ दिया। उनकी इन्हीं गलतियों के कारण श्री कृष्ण ने उन्हें धरती में हमेशा भटकने के को शाप दिया। कहा जाता है इसी शाप के कारण आज भी अश्वत्थामा वन वन भटक रहे हैं। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, comment और सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। इस वीडियो में मैंने आपको बताया है कि कौन है अश्वत्थामा और अमिताभ बच्चन किसका किरदार निभा रहे हैं फिल्म कल्कि में।